अस्सालामारेकूम नाजरीन, मैं आपका मैज़वान अभुबक कर्मान अखीब, आप देख रहे हैं आसाथ निमस नाजरीन, जैसे कि आप तमाम जानते हैं, AIM, AIM, प्राने शहर में काफी सारे जगाओं पर हमेशा काम कराते हुए नजर आते हैं वहीं पर चंद्रायन गुट्टा कॉंसेटेंसी के कॉर्परेटरों में जाने माने कॉर्परेटर अपद्रिहमान शाह साहब जो के सलाला के कॉर्परेटर हैं और उनकी बहतरी नुमायंदगी देखने को नजर आती हैं जैसे के चाहे एलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट से होने दो या वाटर लैन के होने दो या तो फिर डेनिस से जुड़े कोई भी काम होने दो AIMIM के सलाला कार्परेटर अपद्रिहमान शाह साहब कई काम को अंजाम दिए वहीपर आज एक बहुतरीन काम देखने को मिला जो के सलाला पर हम्जा मस्चित के सामने एक नाला जाला है एक बड़ा नाला जिसके उपर सिलाब दालने की वज़े से नाला बनने के बाद में कभी काम नहीं हुआ था लेकिन नाले के उपर का कवर तोड़कर नाले को साफ किया जा रहा है यह बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही काम है क्यूंकि बस्ती का काफी सारा डेनिश का पानी यही नाले से घुजर कर जाता था और आप देख सकते हैं स्क्रीन के उपर के नाला यह पुरा भर गया था समझे जिससे पानी उबलकर बाहर आने के आसार थे जो के नाला बिल्कुली मस्जीद के सामने से लगकर जा रहा था और नाले के उपर कुछ लोगों ने जो नाले का सलाब होता है उसके उपर एक कमरा और भी बना लिया था जिसे अब्दरह्मान शाह साहब ने डिस्मेंटल करने लगा है तो हम यहाँ पर AIMIM की जानिप से होने वाले कामों को लेकर काम तो कराने के लिए हमारे MP साहब और हमारे ML साहब हमेशा तयार है लेकिन यहाँ पर AIMIM कार्परेटर का काम होता है काम को अंजाम तक पहुँचाना तो हम यही बात कर रहे हैं अब्दरह्मान शाह साहब की जो अपने काम को अंजाम तक पहुँचा रहे है जो के पराने 20 साल 25 साल पराने पोल्स हो गए थे जो के हिर रहे थे उन्होंने पोल्स का भी काम करवाया और वाटर लेंग का काम करवाया कही जगा पर सडखे जो खराब हो गई थी हमेशा पैश डालकर उसे बराबर कर रहे थे लेकिन कई जगावां पर उन्होंने प्राणी सड़कों को तोड़कर नई सड़के भी दलवाई तो अब्दरह्मान शाह साहब के यहां पर कारणा में हमें देखने को मिलते है और यहीं पर सलाला में जो अवाम है अवाम की लापरवाही भी नज़र आती है जैसे के सड़क दालने के बाद में यह लोग को याद आता है कि हमने पीने के पानी के लिए घर में लैन नहीं ली या हैसो हमने डेनिज लेंग मिलाने के लिए भूल गया या तो फिर घर जब तोड़ते है खाली जमीन पर घर जो महिल की शकल में घर बनाने की कोशिश करते है घर बनाने के लिए लाखो रुपे या फिर कड़ो रुपे खरचा करते है लेकिन घर से निकलने वाला जो मलवा होता है जो डिस्मेंटर होता है सामने कहीं पर किसी की बॉंटरी खाली नजर आई ये बॉंटरी के सामने से वो मलवा जमा कर देते है या कच्रे की कुंडी पर या खाली जगाओं पर यहां तक तो बेशर्मी की हद हो गई कि इसी तरह से घर से निकलने वाला कच्रा भी अभी खबरों के उपर खबरस्तान में फेका जा रहा है तब कर घरों पर गाड़ी आके 100 रुपे लेती है महने को और घर से कच्रा ले जाती है यहां तो फिर सुबा उटना नहीं होता है कच्रे वाले को कच्रा देने के लिए यह पता नहीं लेकिन घरों से कच्रा ले जाकर खबरों पर दार रहे हैं खबरस्तान में फिक रहे हैं याने खबरों की कितनी बेहुर्मती हो रहे है हम ये बताने की कोशिश कर रहे हमारी अवाम से गुजारीश है कि अपना घर सजाने के लिए अपना घर साफ करने के लिए आप जितनी महिनत करते हैं जितनी साफ सपई करते हैं अपनी बस्ती और खबरस्तानों को भी साफ रखने की कोशिश करें इस तरीखे का मलवा रोटम जमाएं कही जगह पर मजजिक के सामने जमाएं अपना घर तो तैयार होगए लेकिन वन्डरी खाली थी बॉन्डरी के सामने डाले चोड़ दिये जहां पर पर लाको रुपए या करोड़ झाल